नमस्कार डी फाइफ चैनल हिंदी देख रहे दर्शकों का मैं वंदना स्वागत करती हूँ गड़ों में गड़ चित्तोर गड़ बाकी सब गड़ईया जी हाँ ये कहवत है चित्तोर गड़ के किले के लिए भारत का एक ऐसा किला जिसको विश्व विरासत इस्थल समीती द् किस जून 2013 में युनेस को विश्व विरासत इस्थल घोशित किया गया तथा जो विश्व संसती की द्रश्टी से भी मानवता के लिए महत्वपोन है कुछ खास परिस्सित्यों में ऐसे एतिहासिक इस्थलों को इस समीती द्वारा आर्थिक सायता भी दी जाती है भारत का यह किला राजिस्थान के चित्तौडगर में है। चित्तौडगर का यह किला भारत का सबसे विशाल किला है। साथ ही यह कहा जाता है कि गड़ तो चितोरगड और बाकी सब गड़या वास्तों में इस दुर्ग का निर्मान इस तरह से हुआ है कि पर्यटकों को यह अब भी विस्मय वरोमांच से भर देता है यहाँ पर तीन बार जोहर भी किया गया था किले में प्रवेश करने के लिए लगातार साथ दरवाजे थोड़ी थोड़ी दूरी पर बनाए गए थे किले में प्रवेश करना शत्तूओं के लिए भी बहुत मुश्किल था परंतु यह किला विस्तरत मैदान के बीच एक लंबी पहाड़ी पर बना है जो अन्य परवट शेडियों से अलग हो जाता है इस कारण शत्त्रूओं द्वारा इस किले का घेरा डाल कर किले में इस्तमाल होने वाले राशन को पहुँचाना रोग दिया जाता था इस किले का जब जब घेरा डाला गया तब तब यह भोजन सामगरी होने तक ही सुरक्षित रहा है भोजन आदी सामगरी खतम होते ही राजपूतों को विवश होकर युद्ध के लिए किले के द्वार खोलने पड़ते थे लेकिन शत्रों की बड़ी सेना होने के कारण अक्सर उन्हें हार का सामना करना पड़ता था इस किले में तीन बड़े एतिहासिक युद्ध भी लड़े गए हैं इसके लिए जिम्मेदार चाहे बास्तु को माना जाए या धर्मिक परंपराओं को माना जाए युद्ध में हार का कारण यही रहा है पहला एतिहासिक हमला तब हुआ था जब सूर्य देवता की सोने की मूर्ती को हटा कर माकाली की मूर्ती को स्थापित किया गया था हलांकि राजपूर देवी के उपासक होते हैं परंतु उत्तर से सूर्य देवता की मूर्ती हटाना वास्तु के और धार्मिक मानेताओं के अनुसार गलत माना जाता रहा है दूसरा एतिहसिक हमला तब हुआ था जब चित्तौर का मुख्य द्वार जो की उत्तर पूर्व में था और काफी चड़ाई होने के कारण द्वार वहां से हटा कर डक्षिन पस्चिम में कर दिया गया जो की वास्तु के हिसाब से गलत है इसके बाद जो युद्ध हुआ उसमें भी हार का सामना करना पड़ा था इसी तरह तीसरे युद्ध में भी हार होने के कारण या किला फिर कभी आबाद नहीं हुआ जबकि यह एकलोता राजवन्ष है जो 1400 सालों तक कायम रहा है किले में प्रवेश के लिए 7 द्वार से होकर जाना पड़ता था जिन्हें पोल कहा जाता था हर पोल का एक अलग ही नाम है और एक अलग इतिहास भी जुड़ा है पांडन पोल पांडन पोल किले का पहला प्रवेश द्वार है यहाँ भी कहा जाता है कि एक बार भीशन युद में खून की नदी बहने पर एक पाड़ा यानि की भैसा भैता भैता यहां तक आ गया था इसी कारण इस प्रवेश द्वार को पांडन पोल कहा जाता है किले के प्रथम द्वार पाडन पोल के बाहर ही एक चबूत्रे पर रावत बाक सिंग का इसमारक बना हुआ है गुजरात के सुल्तान बादोर शाह ने जब चत्तोर पर आक्रमन किया तो रावत बाक सिंग ने मिवार का राज्य चिन्न धारन कर महाराना विक्रमादित्य का प्रतिनिदित्व किया तथा लड़ता हुआ इसी दर्वाजे के पास वीरगती को प्राप्त हुआ शहीद बाक सिंग के स्मरती में यह इसमारक बनाया गया है भैरव पोल पांडन पोल से कुछ दूरी पर उत्तर की तरफ चलने पर दूसरा दर्वाजा आता है जिसे भैरव पोल कहा जाता है सन 1534 में गुजरात के सुल्तान बादुर शाह के साथ युद्ध करते हुए भैरव सिंग मारे गये थे जिनके नाम पर इस दर्वाजे का नाम रखा गया है जैमाल कल्ला की छत्रियां भैरव पोल के पास दाहिनी ओर दो छत्रियां बनी हुई है जब बाश्या अकबर ने चित्तोडगर पर अक्रमन किया उस समय सेनापती सिसोधिया पत्ता तथा मेडतिया राठोड जैमाल दोनों किले के रक्षक थे जैमाल एक तूटी दिवार की मरमत करा रहे थे उस समय अकबर की गोली से उनकी एक टांग बेकार हो गई थी लंगडे जैमाल को कल्ला अपने कंदों पर बिठा कर दूसरे दिन के युद्ध में उतरा तो उन दोनों ने मिलकर शत्रू सेना पर कहर ढ़ा दिया अंत में दोन क्योंकि हनमान जी का मंदिर पास ही में है और हनमान जी की मूर्ती चमतकारिक एवं दर्षनिय भी है कहा जाता है कि हनमान जी अकसर मनत पूरी कर देते हैं गनेश पोल, किले का चोथा द्वार गनेश पोल है, जो हनमान पोल से कुछ आगे दक्षन की और मुढने पर आता है, इस द्वार के पास ही गनपती जी का मंदिर है जोडला पोल यह किले का पांचवा द्वार है और छटे द्वार के बिल्कुल पास होने के कारण इसे जोडला पोल कहा जाता है लक्षमन पोल किले के इस छटे द्वार के पास एक छोटा सा लक्षमन जी का मंदेर है जिसके कारण इसका नाम लक्षमन पोल पड़ा राम पोल लक्षमन पोल से आगे साथवे द्वार को राम पोल कहते हैं जिससे होकर किले के अंदर प्रवेश किया जाता है यह दर्वाजा किला का अंतिम प्रवेश द्वार है इस दर्वाजे के बाद चढ़ाई समाप्तो जाती है इस दर्वाजे के पास ही महराणाओं के उतरी मार्ग की ओर बस्ती है तथा दक्षण की ओर जाने वाले मार्ग से किले की दस्चनिय एसत्यल दिखाई देते हैं पत्ता समारक राम्पोल में प्रवेश करते ही सामने की तरफचबूत्रे पर सिसोधिया पत्ता के समारक का पत्थर है आमेर के राफ्तों के पूर्वच पत्ता अकबर की सेना से लड़ते वे इसे स्थान पर वीरगती को प्राप्त हुए थे कुकडेश्वर का कुंड तथा कुकडेश्वर का मंदिर रामपोल से प्रवेश करने के बाद सडक उत्तर की ओर जाती है उसे थोड़ी सी दूरी पर दाहिनी और कुकडेश्वर का कुंड है जिसके उपरी भाग में कुकडेश्वर का मंदिर है कहा जाता है कि ये दोनों रचनाएं महाभारत कालीन तथा पांडव पुत्र भीम से जुड़ी है इस कुंड में पानी दो गव के मुख के समान छोटे छोटे द्वारों से निरंतर आता रहता है बारहों महीने पानी कभी भी बंद नहीं होता है यहां आने से सभी पापों उसे मुक्ती मिलती है निरंतर पहाडों से स्वतह पानी आने की वजह से किले में आक्रमन के समय कभी भी पानी की कोई कमी नहीं हुई है लाखोटा की बारी रतनेश्वर कुंड से थोड़ी दूर पर पहाडी के पूर्वी किनारे के समीप लाखोटा की बारी है यह एक छोटा सत दर्वाजा है जिससे दुर्ग के नीचे जा सकते हैं कहा जाता है कि इसी द्वार के पास अकबर की गोली से जै में लंगड़ा हो गया था जैन की ती स्तंब लाखोटा की बारी से राज टीले तक सड़क दक्षिन में मुड़ जाती है वहीं पर बाई और पिचतर फीट उंचा साथ मंजिलों वाला एक स्तंब बनाया यह स्तंब नीचे से 30 फूट तथा उपरी हिस्से पर 15 फूट चौड़ा है तथा उपर की ओर जाने के लिए तंग सीडियां बनी हुई है इस पर आदिनात की 5 फूट उची दिगंबर जैन मूर्ती खड़िये तथा बाकी के भाग पर छोटी छोटी जैन मूर्तियां पूट गई थी तथा इससे इमारत को बड़ी हानी पहुची थी महाराणा फत्य सिंग जी ने इस इस्तंब की मरम्मत करवाई महावीर स्वामी जी का मंदिर जैनकीरती इस्तंब के पास ही महावीर स्वामी जी का मंदिर है इस मंदिर का जिर्णो द्वार पुरातत्त्व व हंटों इस मन्देर में बैठी रहती थी साधु संटों से तरक वितरक करती रहती थी नीलकंट मादेव मंदिर मावी स्वामी के मंदिर से थोड़ा आगे एक मंदिर और है यहां नीलकंट मादेव का मंदेर कहा जाता है कि मादेव की इस विशाल मूर्ति को भीम अपने सूरज पूल नीलकंट महादेव के मंदिर के बाद किले के पूरब की तरफ एक दरवाजा आता है जो सूरज पूल के नाम से जाना जाता है यहां इस किले के नीचे मैदान में जाने के लिए एक रास्ता बना हुआ है इतिहास में इस विरासत का अपना अलगी महत्वर रहा है अब युनेसको ने भी इसे विश्व विरासत इस्थल गोशित कर दिया है यह थी जानकारी चित्तोरगड के किले के बारे में आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा ऐस अन्य जानकारी के साथ फिर से आपके रूबर होंगे तब तक के लिए धन्यवाद